सो हे गाइस मैं हूं देव और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि किस तरीके से हमारा भोजन ऊर्जा में बदलता है, एनर्जी में कन्वर्ट होता है। अगर हमारे भोजन की बात करें तो हमारे भोजन में कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, फैट, प्रोटीन ये सब पाए जाते हैं, ठीक है। हम जब भोजन करते हैं तो भोजन हमारे मुंह से पेट तक जाता है और पेट में पहुंचने के बाद ये भोजन हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन यानी कि छोटी आंत में जाता है, ठीक है। छोटी आंत से फिर ये बड़ी आंत में जाता है, लेकिन जो भोजन का पाचन होता है वो 90% भोजन का पाचन स्मॉल इंटेस्टाइन छोटी आंत में होता है। अब हमारा भोजन स्मॉल इंटेस्टाइन से लार्ज इंटेस्टाइन में पहुंचता है। लार्ज इंटेस्टाइन का काम होता है भोजन से एच टू ओ पानी को ऑब्जर्व करना। अब इस अपशिष्ट पदार्थ को लार्ज इंटेस्टाइन से रेक्टम में पहुंचा दिया जाता है और रेक्टम के थ्रू इसे बाहर त्याग दिया जाता है। इस पूरे के पूरे सिस्टम को बोलते हैं Digestive system, पाचन तंत्र। इसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, लेकिन इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं कि किस तरीके से हमारे भोजन का ये जो पाचन हुआ है इससे हमें एनर्जी मिलती है, ऊर्जा मिलती है। देखो, जो हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन होती है इसमें काफ़ी ज़्यादा एंजाइम्स पाए जाते हैं। ये एंजाइम्स क्या करते हैं, पौष्टिक तत्वों को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ते हैं। जैसे अगर कार्बोहाइड्रेट की बात करें तो कार्बोहाइड्रेट एक पॉलीसेकेराइड स्ट्रक्चर संरचना होती है। अब स्मॉल इंटेस्टाइन में उपस्थित एंजाइम्स इस पॉलीसेकेराइड संरचना को मोनोसेकेराइड्स में बदलते हैं। पॉलीसेकेराइड जैसे कि ग्लाइकोजन, सेल्यूलोज, ये सारे के सारे पॉलीसेकेराइड्स होते हैं, ठीक है। इन्हें मोनोसेकेराइड्स जैसे ग्लूकोज, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज, इनमें तोड़ा जाता है एंजाइम्स की सहायता से। ग्लूकोज, फ्रक्टोज और गैलेक्टोज ये सारे के सारे मोनोसेकेराइड्स होते हैं जो कि राइबोज या फिर डीऑक्सीराइबोज शर्करा से मिलकर के बने होते हैं। डाइसेकेराइड की बात करें तो माल्टोज, सुक्रोज और लैक्टोज डाइसेकेराइड्स होते हैं। जब पॉलीसेकेराइड का जल अपघटन होता है तो डाइसेकेराइड बनते हैं और डाइसेकेराइड के जल अपघटन से मोनोसेकेराइड बनते हैं। इनका जल अपघटन एंजाइम्स की उपस्थिति में होता है और ये एंजाइम्स स्मॉल इंटेस्टाइन में पाए जाते हैं, यानी कि ये सारी की सारी प्रक्रिया स्मॉल इंटेस्टाइन में होती है जिससे पॉलीसेकेराइड से मोनोसेकेराइड्स बनते हैं। बनने वाली मोनोसेकेराइड इकाइयों को स्मॉल इंटेस्टाइन अपने अंदर ऑब्जर्व कर लेती है। इसके बाद स्मॉल इंटेस्टाइन इन मोनोसेकेराइड इकाइयों को ब्लड में छोड़ देती है और ब्लड में जाने के बाद ये मोनोसेकेराइड इकाइयाँ कोशिका तक पहुंचा दी जाती हैं। इन मोनोसेकेराइड इकाइयों का कोशिका में दहन होता है ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, जिससे C O two plus H two plus energy यानी कि ऊर्जा बनती है। कोशिका में जो ऊर्जा बनती है वो एटीपी के रूप में बनती है। इस ऊर्जा का उपयोग कोशिका अपने विभिन्न कामों में लेती है। एक मोल ग्लूकोज से लगभग 36 एटीपी के अणु बनते हैं।
इस प्रक्रिया में उपयोग में आने वाली ऑक्सीजन को श्वसन प्रक्रिया द्वारा हमारी कोशिकाओं तक पहुंचाया जाता है और इसी प्रक्रिया में बनने वाली CO2 carbon dioxide को श्वसन प्रक्रिया के द्वारा हमारे शरीर से बाहर त्याग दिया जाता है। यानी कि अगर हमारे शरीर में श्वसन प्रक्रिया न हो तो हमारी कोशिकाएं ऊर्जा नहीं बना पाएंगी, जिससे वो मृत हो जाएंगी। इसीलिए हमारी कोशिकाओं को ऊर्जा बनाने के लिए श्वसन प्रक्रिया की ज़रूरत होती है। अगर प्रोटीन के अपघटन की बात करें तो प्रोटीन का अपघटन भी एंजाइम्स के द्वारा ही होता है। प्रोटीन अमीनो अम्लों से मिलकर के बनी होती है, इसीलिए प्रोटीन अमीनो अम्लों में टूट जाती है। इन अमीनो अम्लों का उपयोग हमारा शरीर विभिन्न प्रोटीन के निर्माण में करता है। और जो फैट होता है उस फैट को एंजाइम्स की सहायता से फैटी एसिड और मोनोग्लिसरॉल में तोड़ दिया जाता है। इन फैटी एसिड और मोनोग्लिसरॉल को भी स्मॉल इंटेस्टाइन द्वारा ऑब्जर्व कर लिया जाता है। सो गाइस, आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चैनल को। धन्यवाद। जय हिंद।